Hello students, welcome to our channel Solution Pharmacy. तो जैसा आप जानते हैं, हम लोग Medicinal Chemistry का यूनिट थ्री कर रहे थे। लास्ट टाइम हमने कुछ इंपॉर्टेंट ड्रग्स देखे थे क्यूनोलोन कैटेगरी के। आइए अगले कुछ ड्रग्स देखते हैं। तो हमारे सिलेबस का नेक्स्ट ड्रग है Ofloxacin. ये देखिए, ये Ofloxacin का स्ट्रक्चर है। इस स्ट्रक्चर में केवल एक ही चेंज है कि फर्स्ट पोजीशन और एट्थ पोजीशन के बीच में एक ये ब्रिजिंग की हुई है, एक एक्स्ट्रा ग्रुप अटैच किया हुआ है और कोई चेंज इसमें है नहीं। तो ये हो गया हमारा ड्रग का स्ट्रक्चर। इसका कलर है pale yellow crystalline powder, water में स्लाइटली सॉल्यूबल है, मिथेनॉल में स्लाइटली सॉल्यूबल है, ग्लेशियल एसिटिक एसिड में कंप्लीटली सॉल्यूबल है और मिथाइलिन क्लोराइड में भी ये कंप्लीटली सॉल्यूबल है। इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन ऐसा है कि ये लीवर में मेटाबोलाइज होता है और डेस्मिथाइल Ofloxacin में कन्वर्ट हो जाता है। ये सिमिलर वही काम करता है कि जो डीएन बैक्टीरियल डीएनए के लिए जो रिप्लिकेशन रिपेयरिंग करने में मदद करने वाला एंजाइम होता है टोपोआइसोमरेज टू और फोर, उसको ये इनहिबिट कर देता है। इस इनहिबिशन की वजह से बैक्टीरिया का जो डीएनए है वो फर्दर डेवलप नहीं हो पाता और उसके सेल की डेथ हो जाती है। तो ये सेम मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है जैसा अभी Ciprofloxacin सब में हमने देखा था। स्टोरेज अगेन वही है, well closed air tight container, protected from light. Treatment है genito urinary, respiratory, gastrointestinal, skin, gonorrhoea, इन सब के लिए। और साथ में ये जो एक्यूट पेल्विक इंफ्लामेटरी डिजीज है, पेल्विक रीजन की जो इन्फ्लामेटरी डिजीज है जो कि क्रॉनिक ना हो, न्यू हो, उनके ट्रीटमेंट में भी इसको हम यूज करते हैं। इसका एडवर्स इफेक्ट है एब्डोमिनल पेन, एंजाइटी, यूरिन के साथ ब्लड लॉस होना, फिर गम्स में से ब्लीडिंग होना, ब्लर्ड विजन, बॉडी एक और यूरिन जो है वो थोड़ा क्लाउडी हो जाएगा, ऐसा वाइटिश टाइप के कलर का हो जाएगा। नेक्स्ट ड्रग अपने सिलेबस में है Lomefloxacin. See this is the structure of Lomefloxacin. इसमें आप देखिए आपने एट्थ पोजीशन पर भी एक फ्लोरो ग्रुप रखा हुआ है और जो सिक्स्थ पर होता है वो तो है ही, साथ में सेवेंथ पर आपका पिपराजीन वाली रिंग लगी हुई है और साथ में आपका जो वन वाला नाइट्रोजन था उसमें इथाइल है, थ्री वाला कार्बोक्सिलिक एज इट इज है और फोर्थ का ऑक्सो एज इट इज है। ये एक वाइट और पेल येलो क्रिस्टलाइन पाउडर है जो कि वाटर में सॉल्यूबल होता है। इसका भी लीवर में मेटाबॉलिज्म होता है बाय ग्लूकोरिनिडेशन। ये बाइंड होता है और इनहिबिट करता है बैक्टीरियल टोपोआइसोमरेज 2 और 4 को। और ये दोनों एंजाइम्स जो हैं ये इन्वॉल्व होते हैं डीएनए के रेप्लिकेशन में, रिपेयरिंग में, result in the cell growth और साथ में सेल की डेथ के लिए। इसका भी स्टोरेज वही है, well closed air tight container, protected from light. और इसके यूजेस भी सिमिलर हैं कि ये आपका यूज होता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन में, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शन में और यूरिनरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शंस में यूज होता है। इसका एडवर्स इफेक्ट्स है नोजिया, वॉमिटिंग, फिर headache, drowsiness, indigestion, abdominal pain और डायरिया। ये सभी इसके एडवर्स इफेक्ट्स हैं। नेक्स्ट ड्रग है हमारा सेप्राफ्लॉक्सासिन। सेप्राफ्लॉक्सासिन का स्ट्रक्चर आप देखिए, इसमें भी आपका एट्थ पोजीशन पर हमने अलग से फ्लोरो ग्रुप लगाया हुआ है, फिर यहाँ पर सिक्स्थ पे लगा ही हुआ है। इसके बाद एन वन जो है वहाँ पर आपका एक साइक्लोप्रोपाइल का ग्रुप लगा हुआ है हमारा। फिर जो हमारा थर्ड पोजीशन है उसका O C double H maintain है, फोर्थ पोजीशन का ऑक्सो ग्रुप मेंटेन है, सेवेंथ पर हमारी एक पिपराजीन की रिंग लगी हुई है जिस पर दो मिथाइल लगे हुए हैं। तो इस प्रकार से ये हमारा बन गया स्पेराफ्लॉक्सासिन। अब इसकी प्रॉपर्टीज कैसी हैं कि ये वाइट क्रिस्टलाइन पाउडर है, इनसॉल्युबल है वाटर में, और ये एक एंटीबायोटिक कैटेगरी है फ्लोरोक्यूनोलोन नाम की। इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन ऐसा ही है कि ये भी बैक्टीरिया के जो डीएनए होता है उसके रिप्लिकेशन और रिपेयर में इन्वॉल्व होने वाले एंजाइम टोपोआइसोमरेज 2 एंड 4 उसको इनहिबिट कर देता है। इस इनहिबिशन से बैक्टीरिया कोई जो भी डीएनए बनाने के लिए रिक्वायरमेंट्स होती हैं वो फुलफिल नहीं हो पाती और अल्टीमेटली जो सेल की ग्रोथ है वो रुक जाती है और सेल टूट जाती है। इस ये ड्रग जो है ये भी लीवर में मेटाबोलाइज होता है फेज टू ग्लूकोरोनिडेशन से। इसका भी storage well closed air tight container है, प्रोटेक्टेड फ्रॉम लाइट। यूज कहाँ होता है? कम्युनिटी एक्वायर्ड निमोनिया, एक दूसरे से फैलने वाले निमोनिया में, यूरिनरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शन में और बैक्टीरियल इन्फेक्शन इंक्लूडिंग ब्रोंकाइटिस। जो ब्रोंकाइटिस बैक्टीरिया से अगर हुआ हो तो वहाँ पर भी ये ट्रीटमेंट में यूज़ होता है। इसके बाद नेक्स्ट जो इसका एडवर्स इफेक्ट्स है that is gastrointestinal disturbance, anorexia मतलब भूख नहीं लगना, लॉस ऑफ एपेटाइट, इसके बाद हाइपरटेंशन, Arthritis, asthma, rashes, photophobia, light को देख के डर लगेगा, और गॉट, ये सब इसके एडवर्स इफेक्ट्स हैं। नेक्स्ट है हमारा Gatifloxacin. ये स्ट्रक्चर है Gatifloxacin का। यहाँ पर आप देखिए तो जो एट्थ नंबर की पोजीशन थी वहाँ पर ऑक्सीमिथाइल ग्रुप है और वन पर हमारा जो है वो साइक्लोप्रोपाइल है। तो इसको ऑक्सीमिथाइल को अपन मिथॉक्सी बोलते हैं। सेवन पर अपना पिपराजीन लगा हुआ है एज यूजुअल, थ्री और फोर एज इट इज है, सिक्स पे फ्लोरो वैसा ही लगा हुआ है। ये एक वाइट क्रिस्टलाइन पाउडर है, वाटर में सॉल्यूबल है। ये एक फोर्थ जनरेशन फ्लोरोक्यूनोलोन एंटीबायोटिक है। इसका भी सिमिलर मैकेनिज्म है एक्शन कि ये टोपोआइसोमरेज टू और फोर एंजाइम को इनहिबिट कर देता है और सेल ग्रोथ को रोक देता है, जिससे सेल ब्रेक हो जाती है। लीवर में मेटाबोलाइज होता है और यूरिन में एक्सक्रीट आउट हो जाता है। इसके बाद ये well close air tight container protected from light इसका स्टोरेज है। इसके बाद में इसका जो यूज़ है वो होता है ब्रोंकाइटिस या साइनोसाइटिस में, एक्यूट यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन, ऐसा है यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन जो एक्यूट है, न्यू है। दूसरा कम्युनिटी एक्वायर्ड निमोनिया, निमोनिया जो कि अभी रिसेंट इधर उधर ट्रांसफर एक दूसरे से फैला हो, कम्युनिटी में फैला हो, वो वाला निमोनिया, उसके ट्रीटमेंट में। एडवर्स इफेक्ट्स है ब्लर्ड विजन, वाटरी आईज, आंखों में से पानी गिरना, head, unpleasant taste in mouth, mouth का टेस्ट बुरा सा लगेगा और आईज में स्वेलिंग हो जाएगी। तो ये थे स्टूडेंट्स कुछ ड्रग हमारे क्यूनोलोन कैटेगरी के। आई होप आपको ये कंटेंट समझ में आया होगा। अगर आपको हमारा ये नोट्स चाहिए हो तो प्लीज़ आप हमारा ऐप Solution Pharmacy डाउनलोड कीजिए, वहाँ पर नोट्स अवेलेबल हैं। Till then thank you so much.